मार्केट टाइम टीवी में आपका स्वागा थे आज 14 मार्च है और गुरुवार का दिन है अमारे साथ में लसून और प्याज के बड़े व्यापारी हैं जिन से हम बात कर लेते हैं कि किस तरह की आज मंडी में आवग रही है पूरा मंडी का पांडाल है पूरा लसून से भरा हुआ है अगर उपर से आप व्यू देखेंगे तो आपको चांदी की तरह ये पूरा पांडाल नजर आएगा और इतने ही वहान जितनी फसल मंडी के अंदर है उतनी ही फसल मंडी के बाहर भी खड़े हुए हैं करीब एक हज आपनी बारी का इंतिजार कर रहा है और इसके साथ ही हम बात कर लेते हैं मंडी के अपर ही है उनसे की आज किस तरह का क्या शुब नाम है अमन गर्ग आपका बहुत बहुत स्वागत मार्केट टाइम पीजिए में आज क्या रहा है और रुजान मंडी का और कल से मार्केट कमाल होते हैं तो साथ एजार से लेकर आट एजार के माल विड़के हैं बाकि मोटे माल जो हैं 85 रुपे से लेकर पिच्छन रुपे विक्या है यह देशी का रेट है उटी का इसमें मान के चलिए 10 रुप प्लस करके चलिए मतलब अगर कुंडल के साफ से रुपे मान के चलो तो उटी का भाव मीडियम जो माल है वो 6,000 रुपे मतलब 60 रुपे से लेकर 60 रुपे किलो नीचे में विक्या है और उपर में 130 रुपे तक विक्या है अगर प्याज की बात करें तो प्याज कि आवग कम आ रहा है बहुत कम आ रहा है और प्याज भी मुझे रसमान मार्केट चल रहे तो वही मार्केट जाए उपर में 16 रुपे से 17 रुपे तक भी रहे है अब लसून की इतनी आवग हो गया रहा है लेकिन प्याज की भी जो किमत है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया लेकिन लसून का जो है उटी का रेट है वो 13,000 तक मंसुर मंडी के अंदर बिक रहा है इसके साथ ही देशी जो लसन है वो 11,000 तक मंसुर मंडी के अंदर बिक रहा है तो इस तरह से मंडी के अंदर जितनी मलब 22,000 कटके अगर मंडी के अंदर अभी यहां है पड़े हूँ है तो करीब इतने ही जो आवग है वो मंडी के बाहर भी वहानों में खड़ी है और शाम तक ये जो तमाम लसून है जो है वो बिखने की बिख जाएगी ये अनुमान है